दोस्तों, आज डेट है 28 जुलाई 2021 और आज मैं प्राचीन ऋषि वात्सायन द्वारा रचित कामसूत्र, real Kamasutra book शुरू करने जा रहा हूँ। ये फर्स्ट चैप्टर है, ठीक है। तो वीडियो बहुत बड़ा हो गया है, अगर आप पूरा नहीं देखना चाहते तो वीडियो को कुछ मिनट तक देख के आप रोक सकते हैं। अगली बार जब इस वीडियो को शुरू करेंगे तो जहाँ पे आप रोके थे वीडियो वहीं से शुरू हो जाएगा। ये यूट्यूब का नियम है, आपको पता होगा। या फिर अगर मेरे पिछले सारे वीडियो रामायण, महाभारत, चार पुराण, वेद, कुरान पे अगर वीडियो देखना चाहते हैं, पिछले सारे वीडियो आपको मिल जाएगा मेरे प्लेलिस्ट ऑप्शन पे। वीडियो के नीचे चैनल के नेम या पिक्चर पे क्लिक करेंगे तो आप वहाँ प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। तो प्रथम अध्याय है धर्म, अर्थ और काम को नमस्कार है। धर्म, क्योंकि धर्म, अर्थ और काम इन तीनों से ही मोक्ष मिलता है इंसान को। उसके बाद संस्कृत श्लोक है। काम का मतलब होता है इच्छा या डिज़ायर। ये पूरा होने के बाद ही इंसान का दिमाग काम करता है या मोक्ष मिलता है, आपने देखा होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद अन्य देवताओं के होते हुए भी धर्म, अर्थ और काम को ही नमस्कार क्यों किया गया है, इस पे कहते हैं इस शास्त्र में धर्म, अर्थ और काम का प्रतिपादन किया गया है, अतएव धर्म, अर्थ और काम को नमस्कार किया गया है। इस नियम के अनुसार ग्रंथ के आरंभ, मध्य और अंत में मंगलाचरण करना चाहिए। पातंजल महाभाष्य में भी कहा गया है। इस सिद्धांत इस सिद्धांत के अनुसार ग्रंथ की निर्विघ्न परिसमाप्ति के लिए तथा प्रवक्ताओं एवं अध्येताओं के कल्याण के लिए ग्रंथ के आदि, मध्य एवं अंत में मंगलाचरण का विधान विहित है। इसी उद्देश्य को ध्यान में रखकर आचार्य वात्सायन ने ग्रंथ के प्रारंभ में त्रिवर्ग, धर्म, अर्थ और काम को नमस्कार किया है। क्योंकि काम का मतलब इच्छा होता है, जब इच्छा पूरा होता है तभी इंसान मोक्ष की तरफ जाता है। मोक्ष का मतलब होता है वो मेंटल सेटिस्फैक्शन जिसके बाद कुछ इच्छा बाकी नहीं रहता। लेकिन यहाँ पे इच्छाओं को लोग दबाते हैं, इसीलिए लोगों का जो फ्रस्ट्रेशन है वो बाहर निकलता है मन की तरफ से। अब प्रश्न ये उठता है कि लेकिन दोस्तों पुराने समय में लोग इच्छाओं को, काम को रिस्पेक्ट किया करते थे, ठीक है, इसलिए ये बुक लिखा गया है। उनके हिसाब से ये गलत नहीं था। और अमेरिका या यूरोप जैसे देशों में भी कामसूत्र का प्रचलन है, आप देख सकते हैं। सिर्फ इंडिया में ही नहीं है, क्योंकि 1947 के बाद इंसान की मानसिकता बदल गई। इससे पहले इंसान कामसूत्र का रिस्पेक्ट किया करता था। अब प्रश्न ये उठता है कि यदि ग्रंथ की निर्विघ्न परिसमाप्ति के लिए मंगलाचरण का विधान विहित है तो आचार्य वात्सायन को किसी देवी देवता की वंदना करनी चाहिए, किंतु आचार्य ने धर्म, अर्थ और काम की वंदना की है। इसका समाधान करते हुए आचार्य स्वयं कहते हैं कि प्रकृत शास्त्र का संबंध धर्म, अर्थ और काम से है, अर्थात कामशास्त्र का प्रतिपाद्य विषय धर्म, अर्थ और काम है। अतः आचार्य ने धर्म, अर्थ और काम की वंदना की है। भारतीय संस्कृति का मूल आधार धर्म धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष का पुरुषार्थ चतुष्टय है। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति ही मानव जीवन का परम लक्ष्य था। सांस्कृतिक दृष्टि से भारतीयों ने मानव जीवन को अच्छी तरह से समझा था। उन्होंने आत्मा की पुकार सुनकर पारलौकिक दृष्टि से समाज का संगठन कर मानव जीवन के ध्येय को निश्चित किया और वो ध्येय था धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति। यही पुरुषार्थ चतुष्टय है। इसी पुरुषार्थ चतुष्टय की सिद्धि के लिए चार आश्रम बने हैं। ये चार आश्रम हैं ब्रह्मचर्य यानी ब्रह्मा जैसा चरित्र, गृहस्थ, वानप्रस्थ, इन दोनों को आपको पता ही होगा, और संन्यास। संन्यास का मतलब होता है बाहर कुछ भी हो रहा हो आपके अंदर कोई बदलाव नहीं आएगा, आप ज्ञान में स्थित रहेंगे, ठीक है। आपके अंदर फ्रस्ट्रेशन, दुख, कुछ पाने की इच्छा, कुछ खोने का डर नहीं आएगा। ये मेंटल कंडीशन है, ये फिजिकल नहीं है। कुछ लोग बोलते हैं कि संन्यास का मतलब है घर से बाहर निकल जाना, ऐसा नहीं है। यहाँ पे ऐसा नहीं लिखा गया है। इनमें ब्रह्मचर्य का संबंध धर्म से, गृहस्थ का संबंध धर्माचरण से और संन्यास का संबंध मोक्ष से है। मोक्ष था जो मेंटली होता है। ब्रह्म, विद्या, ज्ञान, शक्ति और संयम के लिए जिस चर्चा को धारण किया जाता है वो ब्रह्मचर्य कहलाता है। ब्रह्मचर्य का मतलब स्त्री पुरुष संबंध से नहीं है, ठीक है। ये चार क्वालिटी ब्रह्मा में थी, इसलिए ब्रह्मा जैसा चरित्र ही ब्रह्मचर्य कहलाता है। द्वितीय आश्रम गृहस्थ के धर्म के साथ अर्थ और काम का अर्जन एवं सेवन किया जाता है। तृतीय आश्रम वानप्रस्थ है। इस आश्रम में पहुंचकर मनुष्य समस्त कामनाओं से विरक्त होकर धर्माचरण करता हुआ निश्चय और परमानंद की प्रगति की ओर अग्रसर होता है। लेकिन इससे पहले तीनों को उपभोग करना होगा, धर्म, अर्थ और काम। ये तीनों इच्छा पूरा होगा तभी ये परमानंद का फीलिंग आएगा उसके अंदर। इसके बाद चतुर्थ अवस्था का आरंभ होता है, इसका नाम संन्यास है। इस अंतिम अवस्था है, ये अंतिम अवस्था है, ये अवस्था मोक्ष मार्ग की है। इसमें मानव समस्त कामनाओं, समस्त इच्छाओं का परित्याग कर अंतिम लक्ष्य निश्चय एवं परमानंद की प्राप्ति के लिए सतत प्रयत्नशील रहता है। इस अवस्था में धर्म, अर्थ, काम इस त्रिवर्ग का कोई संबंध नहीं रहता। ये तीनों उपभोग करने के बाद ये चौथा स्टेज आता है, ठीक है। परमार्थिक दृष्टि से इस त्रिवर्ग की पराकाष्ठा ही निश्चय है। इस निश्चय की प्राप्ति ही मानव जीवन का चरम लक्ष्य है। आचार्य वात्स्यायन ने मोक्ष नामक चतुर्वर्ग को धर्म के अंतर्गत समावेश किया है। उनका कहना है कि अंतिम अवस्था में धर्म और मोक्ष के लिए यत्न करना चाहिए। दर्शन शास्त्र में अद्भुदय एवं निश्चय की सिद्धि को धर्म कहा गया है। आचार्य वात्स्यायन के अनुसार कामसूत्र का संबंध ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र इन चतुर्वर्ण से है। इन चारों वर्णों को गृहस्थ जीवन के अभ्युदय तथा ऐहिक जीवन के सुधार के लिए क्या क्या करना चाहिए, इसी दृष्टिकोण को ध्यान में रखकर आचार्य ने कामसूत्र की रचना की है।
मोक्ष का मार्ग सर्वथा भिन्न है, गृहस्थ को ये अनभिमत है। इसी दृष्टि से उन्होंने मोक्ष चतुर्वर्ग के प्रतिपादन की आवश्यकता नहीं समझी और धर्म के अंतर्गत ही उसका समन्वय कर दिया है। इसी को स्पष्ट करते हुए आचार्य यशोधर कहते हैं कि ब्राह्मण आदि गृहस्थ के लिए मोक्ष के अभिमत होने के कारण आचार्य ने त्रिवर्ग का ही प्रतिपादन किया है। धर्म धर्म शब्द ध्री धातु से निर्मित है, जिसका अर्थ है ध्यान धारण करना या धारणा शक्ति। धारणा शक्ति का अभिप्राय है जो वस्तु के स्वरूप को धारण करता है, जो वस्तु को अपने स्वरूप में स्थित स्थिर रखता है, उसे अपने स्वरूप को च्युत नहीं होने देता, वो धर्म है। इसी भाव को स्पष्ट करते हुए महाभारत में कहा गया है कि धारण करने से करने के कारण ही इसे धर्म कहा जाता है। धर्म प्रजा को धारण करता है, जो धारण से संयुक्त है वो धर्म है। फिर यहाँ पे संस्कृत श्लोक लिखा गया है महाभारत के कर्ण पर्व से, कर्ण पर्व अध्याय इतना, तो आप मेरे महाभारत के कर्ण पर्व देख सकते हैं। वस्तु जो धारण किया जाता है अथवा जो वस्तु के स्वरूप को धारण करता है वो धर्म है। इस श्लोक का अर्थ ये है। यास्क ने निरुक्त में नियम को धर्म का पर्यायवाची बतलाया है। धर्म वो नियम है जो लोक और परलोक में सामंजस्य स्थापित स्थापित करता है। आत, आत्मा का परमात्मा के साथ तादात्म्य स्थापित करने का मार्ग प्रशस्त करता है, जो चारों वर्णों तथा चारों आश्रमों के लिए अपने अपने अलग नियम विधान बतलाता है, जो मानव को लौकिक बंधनों से मुक्त कर मोक्ष का अधिकारी बनाता है, जो काम को मर्यादित एवं नियंत्रित कर उसे अर्थ और मोक्ष के अनुकूल बनाता है। इसी बात को लक्ष्य कर कणाद ने वैशेषिक दर्शन में कहा है कि जिससे अद्भुत एवं निःश्रेयस की सिद्धि हो वो धर्म है। भाव यह है कि जिसके द्वारा अर्थ एवं काम संबंधित ऐहिक सुख और मोक्ष संबंधी पारलौकिक सुख की सिद्धि होती है वही धर्म है। यहाँ पर अर्थ और काम सुख से उतना ही प्रयोजन है जितने से जीवन निर्वाह एवं मनुष्य हो, हो सके तथा अर्थ और काम में आसक्ति ना हो, जैसा कि मनु ने मानव धर्म शास्त्र में कहा है। अर्थात अर्थ और काम में जो आसक्त नहीं है उन्हीं के लिए धर्म ज्ञान के उपदेश का विधान है और धर्म ज्ञान की जिज्ञासा रखने वालों के लिए वेद ही परम प्रमाण है। इस प्रकार यह स्पष्ट है कि धर्मपूर्वक अर्थ और काम का सेवन करना चाहिए, क्योंकि धर्मपूर्वक सेवित अर्थ और काम ही मोक्ष सिद्धि में सहायक होते हैं। इसी बात को ध्यान में रखकर महाभारत में वेदव्यास ने कहा है कि मैं दोनों हाथ ऊपर उठाकर जोर जोर से चिल्लाकर कह रहा हूँ कि धर्म से ही अर्थ और काम दोनों प्राप्त होते हैं, तो फिर उसकी सेवा क्यों नहीं की जाए, यानी काम की सेवा क्यों नहीं की जाए, और उससे पहले धर्म और अर्थ की सेवा करनी चाहिए।
मीमांसा दर्शन में धर्म को वेद विहित एवं प्रेरक कहा गया है, अर्थात प्रेरणात्मक लक्षण युक्त अर्थ ही धर्म है। गौतम धर्मसूत्र में वेद को धर्म का मूल कहा गया है। मनु और याज्ञवल्क्य दोनों ने ही अर्थ और काम के साथ धर्म की महत्ता को स्वीकार किया है। याज्ञवल्क्य ने धर्म के पांच उपादान बताए हैं: श्रुति, स्मृति, सदाचार, जो अपने को प्रिय लगे और संकल्पजन्य काम यानी इच्छा। मनु ने धर्म के चार उपादान बताए हैं: वेद, स्मृति, सदाचार और जो अपने को प्रिय हो, यही धर्म के साक्षात लक्षण है। इनमें आचार को परम धर्म कहा गया है, क्योंकि आचार वेद विहित और श्रुति प्रतिपादित धर्म है। शिष्ट आचरण ही सदाचार है। सदाचार के द्वारा ही मनुष्य ऐहिक सुख संबंधी ऐश्वर्य आदि समस्त फलों को प्राप्त करता है और शतायु होता है। अतः श्रद्धा और विश्वास के साथ वेद विहित एवं स्मृति प्रतिपादित धर्म का आचरण अवश्य करना चाहिए, ये वात्स्यायन मुनि का कथन है। इस प्रकार धर्म का आचरण करता हुआ पुरुष ऐहिक एवं पारलौकिक सुख को प्राप्त करता है। अर्थ, धर्म के समान अर्थ भी मानव जीवन का प्रमुख अंग है। जिस प्रकार बुद्धि के लिए धर्म, मन के लिए काम, बुद्धि के लिए धर्म, मन के लिए काम और आत्मा के लिए मोक्ष की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार शरीर के लिए अर्थ की आवश्यकता है, क्योंकि अर्थ के बिना जीवन निर्वाह असंभव है। मन का मतलब तो आप लोग समझते ही हैं, बुद्धि का मतलब ब्रेन होता है, मन का मतलब जैसे मन में कुछ इच्छाएं आती है तो वो मन से आती है, तो मन और बुद्धि में फ़र्क होता है। क्योंकि अर्थ के बिना जीवन निर्वाह असंभव है। हमारा प्रत्येक कार्य अर्थ सापेक्ष है। धर्मार्जन एवं काम सुख के लिए भी अर्थ की आवश्यकता है। इसलिए भारतीय चिंतकों ने अर्थ के विषय में पर्याप्त विचार किया है। कौटिल्य ने तो धर्म, अर्थ, काम इस त्रिवर्ग में अर्थ की प्रधानता स्वीकार की है। उनका कथन है कि तीनों वर्ग में अर्थ ही प्रधान है, क्योंकि धर्म और काम दोनों ही अर्थ पर ही निर्भर है। वात्स्यायन ने अर्थ संपत्ति के अंतर्गत विद्या, भूमि, सुवर्ण, पशु, धान्य, भांड, वस्त्र, भूषण आदि, गृहोपकरण और मित्र आदि का समावेश किया है। मनुष्य को अर्थ संपत्ति के अर्जन, संचय और विवर्धन विवर्धन के लिए सतत प्रयत्न करना चाहिए। और अब काम, काम धर्म और अर्थ के समान काम भी धर्म और अर्थ के समान काम भी मानव जीवन का एक प्रमुख अंग है, इंपॉर्टेंट हिस्सा है। इसलिए त्रिवर्ग में धर्म और अर्थ के बाद काम का परिगणन किया गया है। धर्म और अर्थ की अपेक्ष उपेक्षा करके काम का सेवन नहीं किया जा सकता। धर्म और अर्थ से साधित काम ही मानव जीवन का प्रमुख पुरुषार्थ है। आचार्य वात्स्यायन का कथन है कि आत्मा से संयुक्त मन से अधिष्ठित श्रोतादि पांच ज्ञानेंद्रिय की को अपने अपने विषय में जो अनुकूल प्रवृत्ति है वही काम है। श्रोतादि पांच ज्ञानेंद्रियों का अपने अपने विषयों से संयुक्त होने पर अधिष्ठाता मन को जो सुखद अनुभूति होती है उसी का नाम काम है।
जब इंद्रियों का सुख प्राप्त, इंद्रियों का सुख प्राप्त होता है, तब मन को जो अनुभव होता है, सुख होता है, काम करने के बाद, संभोग करने के बाद या मन की कोई डिज़ायर पूरा होने के बाद जो अनुभूति होती है, उसी का नाम काम है। इस प्रकार वात्स्यायन के अनुसार श्रोतादि पाँच ज्ञानेंद्रिय की अपने अपने विषयों के प्रति अनुकूल प्रवृत्ति ही काम है। प्रवृत्ति प्रधान होने के कारण ये अज्ञान, माया, अविद्या, आकर्षण का मूल होने के कारण सृष्टि का बीज है, किंतु निवृत्ति प्रधान होने पर यह ज्ञान, विद्या, विवेक का हेतु भी है। इसलिए वेद और पुराणों में इसे आदिदेव कहा गया है। अर्थात काम सबसे पहले उत्पन्न हुआ। शैव दर्शन में समस्त सृष्टि का मूल शिव और शक्ति का संयोग माना गया है। यहाँ पर शिव और शक्ति का नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि शिव को कामदेव कहा जाता है, ठीक है, और भविष्य पुराण और आदि पुराणों में शिव को संभोग करते हुए भी बताया गया है, इसलिए। और ये गलत चीज़ नहीं हुआ करता था, इस चीज़ को लोग रेस्पेक्ट करते थे, पूजा करते थे। अर्थात शिव और शक्ति के संयोग से जगत की सृष्टि हुई है। स्त्री और पुरुष से उत्पन्न ये भौतिक जगत स्त्री पुरुषात्मक है। पुरुष शिव रूप और स्त्री शक्ति रूपा है। इन्हीं दोनों का मैथुनात्मक यानी शारीरिक संबंध से ही वासना है, आकर्षण है, इसी को काम कहते हैं। यानी संभोग संबंध ही वासना है, आकर्षण है, इसी को काम कहते हैं। सा, शाक्त धर्म में ही मैथुनजन्य सृष्टि की कल्पना की गई है। मैथुन का मतलब मैंने बताया आपको। वस्तुत काम मनस का, चित्त का, जगत का रेतस है। ये एक मानस व्यापार या मानसिक शक्ति है। ये काम रागात्मिका वृत्ति है। ये रागात्मिका वृत्ति प्रत्येक प्राणी के भीतर विद्यमान रहती है। यानी काम की ऊर्जा हर इंसान के अंदर है, एनर्जी है। राग के रूप में अधिष्ठित ये काम वृत्ति सृष्टि का कारण है। काम के अनेक नाम और अनेक रूप हैं। वात्स्यायन का ये काम ऐहिक जीवन की उन्नति के साथ साथ पारलौकिक जीवन का प्रेरक और उन्नायक है। मनु का कथन है कि संसार में कोई भी प्राणी बिना काम के किसी कार्य में प्रवृत्त नहीं होता। प्राणी जो कुछ भी करता है उसे उसके मूल में काम भावना निहित रहती है। महाभारत में कहा गया है कि काम का सेवन उद्यत होकर नहीं करना चाहिए। काम का उचित रूप से सेवन करने पर ही वास्तविक सुख की प्राप्ति होती है। यानी काम काम के पीछे हाथ धोकर पड़ना यानी उद्यत होकर सेवन नहीं करना चाहिए। उचित रूप से सेवन करने पर ही वास्तविक सुख की प्राप्ति होती है। अतः काम सेवन की विधि का निर्देश काम सूत्र में किया गया है। वस्तुत मानव जीवन का प्रमुख लक्ष्य चतुर्वर्ग की प्राप्ति है, किंतु वात्स्यायन ने कामसूत्र में धर्म, अर्थ, काम इस त्रिवर्ग का प्रतिपादन किया है, क्योंकि इस लोक के समस्त कार्यकलाप त्रिवर्ग पर आधारित है। शास्त्रों में त्रिवर्ग का को मानव के लिए कल्याण, अद्भुदय एवं निश्चय का साधन बतलाया गया है। इसीलिए धर्म, अर्थ, काम इस त्रिवर्ग का प्रतिपादन सभी शास्त्रों का मुख्य लक्ष्य रहा है। मनु और याज्ञवल्क्य ने भी अर्थ और काम के साथ धर्म के महत्व को स्वीकार किया है। कौटिल्य ने भी त्रिवर्ग की महत्ता स्वीकार की है। उनका कहना है कि काम का सेवन इस प्रकार करना चाहिए जिससे धर्म और अर्थ को क्षति ना पहुँचे, क्योंकि धर्म, अर्थ और काम का संतुलित सेवन करना, यानी तीनों को संतुलन में रख कर उपभोग करना ही श्रेष्ठ है। पद्म पुराण में कहा गया है कि धर्म से अर्थ, अर्थ से काम और काम से धर्म के फल यानी सुख का उदय होता है। काम का मतलब तो आपको पता ही होगा, डिज़ायर, मन की इच्छा, कुछ उपभोग करने की इच्छा। ये धर्म का मतलब होता है धर्म ही है कर्तव्य, और अर्थ का मतलब होता है कि धर्म से जो फल मिलता है वो। इसलिए धर्म, अर्थ और काम के समय अर्थात तत्व के अवबोधक आचार्य को भी नमस्कार है, क्योंकि इन आचार्यों का काम शास्त्र से संबंध है। आचार्य वात्स्यायन ने धर्म, अर्थ और काम के तत्वों को जानने वाले आचार्यों को भी नमस्कार किया है। हमारे प्राचीन आचार्य ने धर्म, अर्थ और काम के तत्वों को समझा था, यानी उनका महत्व तो उनको पता था, इसलिए उन्होंने अपने शास्त्रों में धर्म, अर्थ और काम का त्रिवर्ग का प्रतिपादन किया है, क्योंकि वही शास्त्र प्रवृत्ति के मूल आधार रहे हैं। पद्म पुराण में कहा गया है, धर्म से अर्थ, अर्थ से काम और काम से ही सुख या मोक्ष या फल परम सुख का उदय होता है। यह निर्णय विद्वानों ने शास्त्र में किया है। शास्त्रों में इस त्रिवर्ग को मानव के लिए अद्भुत एवं श्रेयस का साधन बतलाया गया है। मानव का कल्याण एवं अद्भुदय तभी संभव है जब वो नियम पूर्वक धर्म का आचरण करे, और धर्म के आचरण के लिए अर्थ की आवश्यकता है, क्योंकि मानव जीवन की उन्नति का साधन अर्थ ही है। धर्म से अर्जित अर्थ का संचय हम जिस उद्देश्य से करते हैं उसी का नाम काम है। काम एक मा, मानसिक शक्ति है, मानसिक शक्ति है। ये प्राणी मात्र की जीवनीय शक्ति है। ये कभी चैतन्य के रूप में और कभी भौतिक शक्ति के रूप में प्रकट हुआ करती है। इसके अनेक नाम, रूप और भाव है। ये आदिदेव हैं, इसलिए आचार्य ने इसके विषय में गंभीरता से विचार किया है। इस शक्ति के तत्व को जानने वाले आचार्य के प्रति कृतज्ञता का भाव प्रकट करने के लिए आचार्य वात्स्यायन ने उन्हें नमस्कार किया है। जब प्रजापति इत्यादि के द्वारा आगम शास्त्र की सिद्धि के लिए गुरु परंपरा शास्त्र के संबंध को कहते हैं, प्रजापति यानी प्रजापति ब्रह्मा ने प्रजाओं की सर्जना करने के बाद उनके जीवन को नियमित करने के लिए त्रिवर्ग, धर्म, अर्थ और काम के साधनभूत शास्त्र का सर्वप्रथम एक लाख अध्यायों में बनाया था बुक, यानी प्रवचन किया था। अब इसके बाद आचार्य का परिचय देते हैं। उस शास्त्र के धर्म प्रवर्तक भाग को स्वयंभू के पुत्र मनु ने एक पृथक ग्रंथ के रूप में रचना की। उसके अर्थ विषयक भाग को पृथक कर आचार्य बृहस्पति ने अर्थशास्त्र का निर्माण किया। महादेव के अनुसार आचार्य नंदी ने उसका शास्त्र में काम विषयक अंश को अलग कर एक हजार अध्यायों में पृथक से काम शास्त्र का प्रणयन किया, लिखा। नंदी के द्वारा प्रोक्त उस काम सूत्र को उद्दालक ऋषि के पुत्र श्वेतकेतु ने पाँच सौ अध्यायों में संक्षिप्त किया।
इसके बाद उस शास्त्र को भी श्वेतकेतु प्रोक्त पाँच सौ अध्याय वाले कामसूत्र को पांचाल बाभ्रव्य ने डेढ़ सौ अध्यायों में साधारण, सांप्रयोगिक, कन्या, संप्रयुक्त, भार्याधिकारिक, पारदिक, वैशिक और औपनिषद इन औपनिषदिक इन सात अधिकरणों में संक्षिप्त किया। प्रजापति ब्रह्मा ने मानव जीवन को नियमित एवं व्यवस्थित बनाने के उद्देश्य से एक लाख अध्यायों का एक विशाल ग्रंथ बनाया था, जिसमें धर्म, अर्थ और काम इस त्रिवर्ग का प्रतिपादन किया गया था। कालांतर में इस विशाल ग्रंथार्णव का मंथन कर मनु ने धर्म विषयक अंश पर आचार शास्त्र का एक पृथक संस्करण तैयार किया, जो मानव धर्मशास्त्र के नाम से विख्यात है। उसी विशाल ग्रंथ से अर्थ विषयक अंश को पृथक करके आचार्य बृहस्पति ने अर्थशास्त्र की रचना की, जो बृहस्पति अर्थशास्त्र के नाम से प्रसिद्ध हुआ, किंतु यह ग्रंथ आज उपलब्ध नहीं है। एक बृहस्पति अर्थशास्त्र का प्रकाशन हुआ है, किंतु वो बृहस्पति कृत प्राचीन अर्थशास्त्र नहीं प्रतीत होता। इसके बाद महादेव के शिष्य आचार्य नंदी ने उस प्रजापति प्रोक्त विशाल ग्रंथ से काम विषयक अंश को पृथक करके एक हज़ार अध्यायों में पृथक कामशास्त्र का संपादन किया। आचार्य नंदी द्वारा संपादित संस्करण से उद्दालक ऋषि के पुत्र श्वेतकेतु ने पाँच सौ अध्यायों में एक संक्षिप्त संस्करण तैयार किया। इसके बाद पांचाल बाभ्रव्य ने पुनः उस श्वेतकेतु द्वारा संपादित संस्करण को और संक्षिप्त कर 150 अध्यायों में एक नवीन संस्करण तैयार कर समस्त शास्त्रों को उसी में समाहित कर दिया, जिसमें सात अधिकरण थे: साधारण, सांप्रयोगिक, कन्या संप्रयुक्त, भर्याधिकारिक, पारदारिक, वैशिक और औपनिषदिक। इस प्रकार उपयुक्त विवेचन से स्पष्ट प्रतीत होता है कि प्रजापति ब्रह्मा ने मानव जीवन को नियमित एवं व्यवस्थित करने के उद्देश्य से जिस शास्त्र का प्रवचन किया था, उसमें एक लाख अध्याय थे। ब्रह्मा के उस शास्त्र से सबसे पहले मनु ने धर्मशास्त्र विषय को अलग कर मानव धर्मशास्त्र की रचना की। आचार्य बृहस्पति ने उसी ब्रह्मा प्रवचित शास्त्र से अर्थशास्त्र विषय को लेकर अर्थशास्त्र का प्रणयन किया और महादेव के अनुचर नंदी ने उस शास्त्र से कामशास्त्र विषय को अलग कर पृथक से कामशास्त्र नामक बुक किया, यानी संपादन किया, जिसमें एक हज़ार अध्याय थे। फिर श्वेतकेतु ने उसे पाँच सौ अध्याय में संक्षिप्त किया। इसके बाद बाभ्रव्य ने उसे अधिकरण एवं अध्याय में विभाजित कर एक नया संस्करण तैयार किया। बाभ्रव्य से कामशास्त्र के संपादन की एक नई परंपरा का सूत्रपात हुआ, जो अत्यंत उपयोगी, महत्वपूर्ण एवं लोकप्रिय सिद्ध हुआ। कालांतर में उसके एक एक अधिकरण पर अलग अलग विद्वानों द्वारा अलग अलग ग्रंथों की रचना की गई। बाभ्रव्य द्वारा संपादित उस काम शास्त्र के वैश्विक नामक छठे अधिकरण को पाटलिपुत्र की गणिकाओं के अनुरोध पर आचार्य दत्तक ने अलग किया। गणिका का मतलब होता है जो सेक्स वर्कर्स होते हैं।
गणिकाओं उस गणिकाओं को उस समय रिस्पेक्ट नज़र नज़र से देखा जाता था, ठीक है। उस समय लोगों जो पुरुष हुआ करते थे वो धर्म का पालन करते थे, वो हर किसी को रिस्पेक्ट दिया करते थे, हर किसी को उनके प्रोफेशन के हिसाब से रिस्पेक्ट देते थे, क्योंकि उस समय लोगों में सेक्स एजुकेशन भी था और धर्म भी था। इस प्रसंग से आचार्य चरायन ने बाभ्रव्य द्वारा संपादित कामशास्त्र के साधारण नामक अधिकरण पर पृथक प्रवचन किया। आचार्य सुरभनाभ ने सांप्रयोजिक अधिकरण पर अलग प्रवचन किया। आचार्य घोटकमुख ने कन्या संप्रयोग अधिकरण पर, आचार्य गोदन्य ने भार्याधिकारिक अधिकरण पर, आचार्य गोनिकापुत्र ने पारदारिक अधिकरण पर और आचार्य कुचुमार ने औपनिषदिक अधिकरण पर अलग से स्वतंत्र ग्रंथ का प्रवचन किया। एवं एवं इत्यादि के द्वारा शास्त्र के प्रयोजन में बताते हैं। इस प्रकार ये शास्त्र कामशास्त्र कामशास्त्र विभिन्न आचार्य द्वारा अनेक खंडों में अलग अलग विभक्त होकर बिखर गया। इस प्रकार दत्तक आदि आचार्य द्वारा पृथक पृथक अधिकरणों पर प्रणीत शास्त्र के खंड एक देशी होने के कारण संपूर्ण काम शास्त्र का विभजन करने में असमर्थ थे और बाभ्य प्रणीत अति विशाल होने के कारण दुर्ध्येय था। इसलिए आचार्य वात्स्यायन ने बाभ्रव्य के उस विशाल ग्रंथ को संक्षिप्त करके थोड़े ही शब्दों में समस्त कामशास्त्रीय विषयों से पूर्ण एक काम सूत्र की रचना की। विमर्श ब्रह्मा ने मानव जाति के जाति के अभ्युदय एवं कल्याण के लिए धर्म, अर्थ, काम त्रिवर्ग के साधनभूत एक लाख अध्यायों में कामशास्त्र का प्रवचन किया था। इस प्रवचन शास्त्र से धर्म विषयक अंश को पृथक कर मनु ने मानव धर्म शास्त्र की रचना की। आचार्य बृहस्पति ने अर्थ विषयक अंश को पृथक कर अर्थशास्त्र की रचना की और महादेव के अनुसार नंदी ने काम विषयक अंश पृथक कर एक हजार अध्यायों में कामशास्त्र का प्रणयन किया। बाद में श्वेतकेतु ने उसे पाँच सौ अध्यायों में संक्षिप्त किया। फिर उसी विषय को पुनः संक्षिप्त कर बाबरे ने साधारण संप्रयोगिक, कन्या संप्रयुक्त, भर्याधिकारिक, पारदारिक, वैश्विक और औपनिषदिक इन सात अधिकरणों में एक विशाल कामशास्त्र नामक ग्रंथ तैयार किया, जिसमें 150 अध्याय थे। इसके बाद बाभ्रव्य द्वारा संपादित कामशास्त्र के प्रत्येक अधिकरण पर दत्तक आदि आचार्य ने अलग अलग स्वतंत्र ग्रंथों का प्रणयन किया। यथा आचार्य दत्तक ने वैश्विक अधिकरण पर, चरायन ने साधारण अधिकरण पर, सुरभनाभ ने सांप्रयोगिक अधिकरण पर, घोटकमुख ने कन्या संप्रयुक्त अधिकरण पर, गोदन्य ने भर्याधिकारिक अधिकरण पर, गोनिका पुत्र ने पारदारिक अधिकरण पर और कुचुमार ने औपनिषदिक अधिकरण पर सात स्वतंत्र ग्रंथों का प्रणयन किया। किंतु ये स्वतंत्र ग्रंथ एकांगी होने के कारण संपूर्ण कामशास्त्रीय शास्त्रीय विषयों का विवेचन करने में असमर्थ थे और बाबरव्य द्वारा संपादित काम शास्त्र अति विशाल होने के कारण दुर्ध्येय था। इसलिए आचार्य वात्स्यायन ने उस बाबरवीय शास्त्र को संक्षिप्त करके समस्त विषयों का सार लेकर सर्वजन सुलभ एक लघुकाय स्वतंत्र संस्करण संपादित किया, जो कामसूत्र के नाम से विख्यात है, जिसमें थोड़ी ही में समस्त विषयों का समावेश था और बाबरबीय कामशास्त्र के समान सर्वगुण भी था, सर्वगुण भी था। यही कामशास्त्र विषयक प्रमाणित शास्त्रीय ग्रंथ है। तब तस्य इत्यादि के द्वारा शास्त्र के अवयव का निरूपण करते हैं। शास्त्र संग्रह, त्रिवर्ग प्रतिपति, विद्वास मुद्देश, नागरिक और नायक सहायदूतिकर्म विमर्श या साधारण नामक प्रथम अधिकरण है। इसमें पांच अध्याय और पांच प्रकरण हैं। वात्स्यायन मुनि प्रणीत कामसूत्र में प्रथम अधिकरण का नाम साधारण है। यही साधारण मैं पढ़ रहा हूँ अभी। इसका साधारण नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि इसमें कामसूत्र के सामान्य विषयों का परिचय मात्र है। इस अधिकरण में पांच अध्याय और पांच प्रकरण है। प्रथम अध्याय प्रथम प्रकरण में शास्त्र संग्रह अर्थात ग्रंथ की विषय सूची रूपरेखा प्रतिपादित है। द्वितीय अध्याय द्वितीय प्रकरण त्रिवर्ग प्रतिपत्ति है। इसका अर्थात इस अध्याय और इस प्रकरण में धर्म अर्थ काम त्रिवर्ग प्राप्ति का साधन वर्णित है। ग्रंथ का तृतीय अध्याय और तृतीय प्रकरण विद्या समुदेश है। इसमें समस्त विद्याओं के नाम सूची वर्णित है। चतुर्थ अध्याय चतुर्थ प्रकरण नागरक वित्त है, अर्थात इस अध्याय और प्रकरण में दिदग्ध व्यक्तियों की दिनचर्या का वर्णन है। पंचम अध्याय पंचम प्रकरण नायक सहायदूती कर्म विमर्श है। इस प्रकार इस अध्याय और प्रकरण में नायक नायिका के सहायक दूत और दूती के कार्य का विवरण प्रतिपादित है। आप दूसरे अधिकरण के अंतर्गत अध्याय और प्रकरणों का निर्देश करते हैं। प्रमाण काल और भावों के अनुसार रति का अवस्थापन, प्रेम विशेष आलिंगन विधि पर विचार, चुंबन की विधि, नखछेदन यानी नाखूनों से शरीर में दाग करना संभोग के समय, दांतों से काटना, तंत दंत छत के प्रकार, विभिन्न प्रदेश के लोगों की काम प्रवृत्तियाँ, मैथुन के विभिन्न प्रकार, विचित्र संभोग, मुष्टि प्रहार, विचित्र विभिन्न आघातों से उत्पन्न शीतकार, विपरीत रति, पुरुष का पास में सटना, मुख मैथुन, संभोग काल के आदि और अंत में कर्तव्य रति संभोग की विशेष क्रियाएं और प्रणय कलह ये संप्रयोगिक नामक द्वितीय अधिकरण है। इस अधिकरण में दस अध्याय और सत्रह प्रकरण है। विमर्श दूसरे अधिकरण का नाम संप्रयोगिक है। संप्रयोग का अर्थ संभोग है। आदि इस अधिकरण में दस अध्याय और इतने प्रकरण हैं। इसमें स्त्री और पुरुष के संभोग की विभिन्न प्रकार की विधियां एवं क्रियाएं वर्णित है। इस अधिकरण में जननेंद्रिय के आकार प्रकार, संभोग के काल, रति की अवस्था, जननेंद्रिय मतलब जिससे जिससे सेक्स किया जाता है, वो जो अंग है जिससे प्रजनन करते हैं उस उसको जननेंद्रिय कहा जा रहा है। आकार प्रकार, संभोग का काल, रति की अवस्था, प्रेम की विभिन्न विधियाँ, आलिंगन, चुंबन, नक्षत्र और दंत क्षत की विभिन्न विधियाँ, एक प्रकार विभिन्न देश के लोगों में विभिन्न प्रकार की काम प्रवृत्तियाँ, संभोग के विभिन्न प्रकार और विधियाँ, मुष्टि प्रहार, शीतकार, विपरीत रति, मुख मैथुन, रति की विभिन्न क्रियाएं और प्रणय कला आदि विषयों का विशेष रूप से विवेचन किया गया है।
आप तीसरे अधिकरण के अध्यायों का प्रकरण का निर्देश करते हैं। कन्या संप्रयुक्त नामक तीसरे अधिकरण में कन्या के वरण का विधान, विवाह संबंध का निर्णय, कन्या में विश्वास उत्पन्न करना, कन्या में प्रेम करने का विधान, इशारों और चेष्टाओं का ज्ञान, अभिलषित पुरुषों में अनुरक्त कन्या से विवाह करने की विधि, अभिलषित पुरुष को अपनी ओर आकृष्ट करने का विधान, कन्या द्वारा अपने प्रेमी को प्राप्त करने की विधि और विवाह प्रकार, ये नौ प्रकरण वर्णित है। इस अधिकरण में पाँच अध्याय और नौ प्रकरण हैं। कामसूत्र के इस तीसरे अधिकरण का नाम कन्या संप्रयुक्त है। इस अधिकरण में पाँच अध्याय और नौ प्रकरण हैं। इन अध्यायों और प्रकरणों में जो विषय प्रतिपादित है उनका विवरण इस प्रकार है। प्रथम अध्याय के प्रथम प्रकरण में कन्या के वरण चुनाव करने का विधान बतलाया गया है। तदनंतर विवाह करने का निर्णय करना, कन्या में विश्वास की भावना पैदा करना, कन्या में विवाह या प्रेम संबंध करने में अभिरुचि उत्पन्न करने का विधि विधान, इशारों और चेष्टाओं के स्वरूप का विधि विधान, अपने चहेते पुरुष के साथ अनुराग रखने वाली कन्या के विवाह या प्रेम करने की विधि, कन्या द्वारा अपने चहेते पुरुष को अपनी ओर आकृष्ट करने की विधि एवं प्रकार, कन्या द्वारा अपने प्रेमी को प्राप्त करने के उपाय और विवाह के प्रकार आदि विषयों का सम्यक विवेचन किया गया है। इसलिए इस अधिकरण का नाम कन्या संप्रयुक्त रखा है। आप चतुर्थ अधिकरण के अध्याय और प्रकरणों का निर्देश करते हैं। भार्याधिकारिक नामक चतुर्थ अधिकरण में केवल अपने पति पर ही अनुरक्त पत्नी के कर्तव्य, पति के प्रवास काल में पत्नी की दिनचर्या, अपनी सौतों के साथ ज्येष्ठा पत्नी का व्यवहार, अपनी सौतों के साथ कनिष्ठा पत्नी का कर्तव्य, पुनर्भू अर्थात पुनः विवाहिता पत्नी के कर्तव्य, दुर्भगा अर्थात अभागिनी पत्नी के कर्तव्य, अंतःपुर की रानियाँ में कर्तव्य और बहुत सी पत्नियाँ वाले पुरुष के कर्तव्य का निर्देश है। इस अधिकरण में दो अध्याय और साठ प्रकरण हैं। कामसूत्र के चौथे अधिकरण का नाम भार्याधिकारिक है। इसमें दो अध्याय और आठ प्रकरण है। इन अध्याय को प्रकरणों में भार्या के कर्तव्य का निरूपण है। विवाह के पश्चात कन्या भार्या पत्नी कहलाती है। पुरुष की अनेक भार्याएँ या पत्नियाँ भी होती है। जो पत्नी अपने ही पति में अनुरक्त रहती है, अन्य पुरुषों से विरक्त रहती है, वो एकाचारिणी अथवा पतिव्रता स्त्री कहलाती है और जो अनेक पुरुषों के साथ संसर्ग कहती है वो व्यभिचारिणी नारी कहलाती है। व्यभिचारिणी का मतलब कोई गाली नहीं होता है, ये एक टाइटल है, जैसे पतिव्रता एक टाइटल दिया गया है, इसी तरह से यहाँ पे कहीं भी गाली वर्ड का प्रयोग नहीं किया गया है या फिर कोई अश्लील वर्ड का प्रयोग नहीं है, ठीक है। व्यभिचारिणी एक प्राचीन भाषा था। पतिव्रता नारी का अपने पति के प्रति क्या कर्तव्य है, इसका निरूपण प्रथम प्रकरण में किया गया है। द्वितीय प्रकरण में पति के परदेश चले जाने पर पत्नी के कर्तव्य का विवेचन है। तृतीय और चतुर्थ प्रकरण में अपनी सौतों के साथ ज्येष्ठ और कनिष्ठ पत्नी के क्या कर्तव्य है वो उसका निरूपण किया गया है। पंचम प्रकरण में पुनर्भू पत्नी के कर्तव्य, षष्ठ प्रकरण में उपेक्षिता पत्नी के कर्तव्य का तथा षष्ठम प्रकरण में अंतःपुर के रानियों के कर्तव्य का विवेचन है। अष्टम प्रकरण में पति का बहुत सी पत्नियों के प्रति कर्तव्य का प्रतिपादन किया गया है। अपने अपने कर्तव्य का शास्त्रानुकूल अनुपालन करने पर गृहस्थ जीवन सुखमय बीतता है। धर्मशास्त्र में गृहिणी को गृह कहा जाता है। अच्छी गृहिणी घर को स्वर्ग बना देती है। पारदारिक नामक पाँचवें अधिकरण में स्त्री पुरुष के शील स्वभाव की अवस्थापना, पर पुरुष या परदाता के साथ संबंध स्थापित करने में रुकावट के कारण स्त्रियों को वश में करने में निपुण सिद्ध पुरुषों के लक्षण, सहज ही बिना प्रयत्न के वश में हो जाने वाली स्त्रियाँ, परिचय प्राप्त करने के कारण उपाय, अभियोग भावों की परीक्षा, दूती के कर्म, ऐश्वर्यशाली पुरुषों के कामाचार और अंतःपुर की स्त्रियाँ, दाराओं की सुरक्षा आदि विषयों का निर्देश है। ये अधिकरण में छह अध्याय और दस प्रकरण हैं। कामसूत्र के पाँचवें अधिकरण का नाम पारदारिक है। इसमें छह अध्याय और दस प्रकरण है। इस अधिकरण में स्त्री पुरुष के परस्पर प्रेम संबंध स्थापित करने की विधियाँ, रुकावट के कारण स्त्रियों को वश में करने के करने में चतुर पुरुषों के लक्षण, सहज वश में होने वाली स्त्रियों के लक्षण, परिचय एवं संपर्क स्थापित करने के उपाय, स्त्रियों के मनोभावों की परीक्षा, दूतों के कार्य और अनेक प्रकार के ऐश्वर्यशाली पुरुषों राजाओं के कामाचार अर्थात उनकी इच्छाओं की पूर्ति करने के उपाय, अंतःपुर की नारियों की सुरक्षा के उपाय आदि विषयों का विवेचन किया गया है। अब छठे प्रकरण के अध्याय और प्रकरणों का निर्देश करते हैं। वैश्विक नामक छठे अधिकरण में गम्य पुरुष के स्वरूप पर विचार, Sambhog के कारणों का निरूपण, वेश्याओं को अपनी ओर आकृष्ट करने के उपाय, वेश्याओं का अपने प्रेमी के साथ विवाहिता के समान आचरण, वेश्याओं के धनोपार्जन के उपाय, विरक्त पुरुषों के लक्षण, विरक्त पुरुष को वश में करने के उपाय, विरक्त पुरुष को बहिष्कृत करने के उपाय एवं प्रकार, बहिष्कृत पुरुषों को पुनः प्राप्ति के उपाय, वेश्याओं के लाभ विशेष का विचार, अर्थ और अनर्थ के अनुबंध एवं संशय संबंधित विचार, वेश्याओं के भेद आदि विषयों का निर्देश है। इस अधिकरण में छह अध्याय और बारह प्रकरण हैं। अब विमर्श में कहा गया कामसूत्र में छठे अधिकरण का नाम वैश्य के इस अधिकरण में छह अध्याय और बारह प्रकरण है। इस अधिकरण में वेश्याओं के चरित्र तथा उसके समागम के उपायों का वर्णन किया गया है। प्रथम अध्याय में वेश्याओं के गम्य पुरुषों के गुण, वेश्या के गुण, अगम्य पुरुष और वेश्या द्वारा पुरुष को अपनी ओर आकर्षित करने की विधियाँ वर्णित है। द्वितीय अध्याय में वेश्या का नायक के साथ व्यवहार तथा आसक्त प्रेमी के लक्षण एवं वेश्या के चरित्र का वर्णन है। तृतीय अध्याय में अर्थपागम के कारणों, विरक्त पुरुषों के लक्षण तथा विरक्त पुरुष को वश में करने के उपायों और विरक्त पुरुष को बाहर निकालने के उपायों का वर्णन है। चतुर्थ अध्याय में विरक्त प्रेमी के लक्षण तथा उन्हें पुनः प्राप्त करने के उपायों का वर्णन है। पंचम अध्याय में वेश्या के धन कमाने के उपायों का वर्णन है। षष्ठ अध्याय में अर्थ, अनर्थ, अनुबंध एवं संशय की उत्पत्ति के कारण उसके दुष्परिणामों, भेदों और वेश्याओं के भेदों का वर्णन है। अब सातवें अधिकरण के अध्यायों और प्रकरण का निर्देश करते हैं। औपनिषदिक नामक सातवें अधिकरण में शुभंकरण के साधन, वशीकरण के उपाय, वृक्ष योग, नष्ट अनुराग को पुनः प्राप्त करने की विधियाँ, बल वीर्य मैथुन शक्ति की वृद्धि करने वाले बाजीकरण के प्रयोग तथा चित्त विचित्र योगों का वर्णन है। इस अधिकरण में दो अध्याय और छह प्रकरण है। कामसूत्र के सातवें अधिकरण का नाम औपनिषदिक है। इस अधिकरण में दो अध्याय और छह प्रकरण है। इन प्रकरणों में कामकला के रूप, गुण, आयु और त्याग, इन चार साधनों साधनों के उत्पादन तथा वर्धन की विधियाँ, नायक नायिका, वशीकरण के यंत्र तंत्र, यंत्र मंत्र तंत्र आदि उपायों का वर्णन है। बल वीर्य आदि की वृद्धि करने वाली बाजीकरण और औषधियाँ, क्षीण काम वाले पुरुषों में कामराग को बढ़ा देने वाली औषधियाँ, लिंगवर्धक विधियाँ यानी लिंग को बड़ा करने वाली विधियाँ और कुछ चित्र विचित्र योग वर्णित है। इस प्रकार काम शास्त्र में छब्बीस अध्याय, चौंसठ प्रकरण, सात अधिकरण और इतने हजार श्लोक है। इतना ही इस शास्त्र का संग्रह या संक्षेप है। इस प्रकार अधिकरण, अध्याय, प्रकरण और श्लोकों का संक्षेप में वर्णन करके अब उसका विस्तार से प्रवचन करेंगे, क्योंकि लोक में विद्वान पुरुषों के लिए समास, संक्षेप और व्यास विस्तार दोनों की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट चैप्टर, द्वितीय अध्याय, सेकंड चैप्टर। लेकिन वीडियो बहुत बड़ा हो गया है, इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे बात करेंगे। यहाँ से शुरू करेंगे नेक्स्ट वीडियो पे।